नमस्कार दोस्तों, आपका मेरे YouTube channel bhakti gyan tyohar में स्वागत है। आज मैं आपको राधा अष्टमी की बहुत ही सुंदर कहानी सुनाने जा रही हूँ। अगर आपको ये कहानी पसंद आए तो कमेंट बॉक्स में राधा रानी की जय अवश्य लिखिए। साथ ही अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकॉन पर क्लिक जरूर कीजिए, जिससे हमारे वीडियो के नोटिफिकेशन आपको मिलते रहें। जब भी भगवान श्री कृष्ण की बात होती है तो राधा जी का जरूर नाम लिया जाता है। मान्यताओं के मुताबिक भगवान कृष्ण के जन्म से ठीक पंद्रह दिन बाद राधा जी का जन्म हुआ था। यही वजह है कि कृष्ण जन्माष्टमी के बाद राधाष्टमी का त्योहार भी मनाया जाता है। हर साल भाद्रपद माह के शुक्ल पक्ष की अष्टमी तिथि को राधा अष्टमी का त्योहार मनाया जाता है। वैसे तो देश भर में इस त्योहार को मनाया जाता है, लेकिन वृंदावन, मथुरा और बरसाना में इसका खास महत्व है। इस दिन व्रत रखकर राधा रानी की पूजा की जाती है। राधा अष्टमी के इस व्रत में कथा के पाठ का भी बहुत महत्व होता है। राधा रानी के प्राकट्य दिवस पर व्रत रखने से भगवान कृष्ण भी प्रसन्न होते हैं और मनोवांछित फल प्रदान करते हैं। राधा नाम संसार के सभी दुखों को हरने वाला है। मान्यता के अनुसार इस व्रत को करने से धन की कमी नहीं होती और घर में बरकत बनी रहती है। अब सुनिए ये कहानी। किसी गांव में एक औरत रहती थी, उसका नाम लक्ष्मी था। वैसे तो लक्ष्मी का जीवन बड़े अच्छे से चल रहा था, लेकिन लक्ष्मी को अभी तक कोई संतान नहीं थी। लक्ष्मी की शादी को छह साल हो गए थे। एक बार की बात है, श्री राधा अष्टमी का उत्सव आया। गांव की सारी औरतें बरसाने जा रही थीं। उन औरतों ने कहा, लक्ष्मी तुम भी बरसाना चलो, राधा रानी बड़ी दयालु हैं, तुम्हारी गोद जरूर भरेंगी। वह कभी सात आठ दिन अपने घर से बाहर नहीं रही थी। उसके पति और सास ने भी उसे जाने की आज्ञा दे दी। बस उसने मन में ठान लिया कि राधा रानी मेरी गोद जरूर भरेंगी। जिस दिन उसे जाना था उसी दिन पैर में चोट लग गई, चला भी नहीं जा रहा था। फिर भी वह उन औरतों के संग यात्रा पर चल पड़ी। सारे रास्ते में राधा कृष्ण का जाप कीर्तन चलता रहा। इस प्रकार सभी स्त्रियों के साथ वह बरसाना पहुंच गई। सभी नहा धोकर राधा जी के मंदिर में जाने के लिए तैयार हुए। राधा जी के महल में जब जाते हैं तो ऊपर बहुत सी सीढ़ियां चढ़नी पड़ती हैं।
जैसे ही सब लोग सीढ़ियां चढ़ने लगे तो लक्ष्मी उन स्त्रियों से बोली कि तुम लोग आगे आगे चलो, मैं धीरे धीरे सीढ़ियों से आ रही हूँ। पैर में चोट लगने की वजह से मुझसे चला नहीं जा रहा। दो चार सीढ़ियां चढ़ने के बाद लक्ष्मी का पैर मुड़ गया और वह नीचे गिरने लगी। तभी एक सात आठ साल की कन्या ने उसका हाथ पकड़ लिया। लक्ष्मी बोली, बेटी आज अगर तुम ना होती तो मैं नीचे गिर गई होती। तब वह कन्या बोली, मैया ऐसे कैसे गिर जाने देती मैं तुम्हें। लक्ष्मी ने पूछा, बेटी तुम्हारा नाम क्या है? वह बोली, लाडो नाम है मेरा, यहीं पास में रहती हूँ। वे दोनों सीढ़ियों पर बैठ गए। लाडो कहने लगी, मैया मेरे लिए क्या लाई हो? न कोई जान पहचान और लाडो ऐसी बात कर रही है, लक्ष्मी ने सोचा। फिर लक्ष्मी ने कहा, लाडो मैं कल तुम्हारे लिए लेकर आऊंगी, तुम्हें क्या पसंद है? तब लाडो बोलती है, मुझे नथनी, गले का हार, कान के कुंडल, चूड़ियां, मेहंदी, घाघरा चोली, यह सब चीजें पसंद हैं, तुम इनमें से कुछ भी ले आना। इतना कहकर वह लड़की वहां से भाग गई। जैसे तैसे लक्ष्मी भी मंदिर में दर्शन करके घर लौट आई। आकर वह उस लड़की के बारे में सोचने लगी और बाजार से उसने गले का हार और चूड़ियां उसके लिए खरीद ली। अगले दिन वहीं पर वह फिर मिले। वह लाडो उसका इंतजार करते हुए मिली। चूड़ियां और गले का हार जैसे ही लक्ष्मी ने उसे दिया, वह बोली, बस इतनी सी ही चीजें लाई हो, और वह मुंह फुलाकर बैठ गई। तब लक्ष्मी बोली, अभी मैं आठ दिन यहीं पर हूँ, रोज तुम्हारे लिए कुछ न कुछ लाया करूंगी। यह सुनकर लाडो उसकी गोदी में बैठ गई और गले से लग गई। लक्ष्मी तो रोने लगी, उसे जैसे एक संतान मिल गई। खूब प्यार से उसके सिर पर हाथ फेरा। ऐसे ही वह फिर चली गई। लक्ष्मी ने मंदिर से आकर घाघरा और चोली उसके लिए बनवाए। ऐसे ही रोज कुछ न कुछ वह उसे देती। एक दिन लक्ष्मी कहती है, अब यह सारी चीजें मुझे पहनकर भी तो दिखाओ कि तुम कैसी लगती हो। लाडो बोली, कल राधा अष्टमी है, कल पहनूंगी। इस बार लाडो के साथ एक लड़का भी था। उसे देखकर लक्ष्मी ने कहा, आज पता नहीं मेरे मन में क्या आया, मैंने एक धोती और मुकुट मोर भी लिया है, क्या मैं इसे दे दूं? लाडो बोली, यह कनुआ है, मेरे साथ ही रहता है। हाँ, तुम इसे दे दो। ऐसा कहकर वे दोनों सामान लेकर चले गए। अगले दिन राधा अष्टमी थी। जब लक्ष्मी सीढ़ियों पर आई, वहां उसे आज कोई नहीं मिला। बहुत इंतजार के बाद जब वह मंदिर में पहुंची तो वहां बहुत भीड़ थी। कीर्तन और नृत्य हो रहा था। इसी तरह भीड़ को चीरती हुई वह आगे पहुंची।
और वहां राधा जी को देखा और ठाकुर जी को देखा। वही सामान सब जो वह लाई थी उन्होंने धारण किया हुआ था। वह पत्थर सी हो गई, आंखों से आंसू बहने लगे। बात समझते उसे देर न लगी कि वह लाडो राधा जी और कनुआ भगवान श्री कृष्ण हैं। स्वयं जगत के पालनहार उसके पास आते हैं। राधा जी उसकी गोदी में बैठती हैं और उसे मातृ सुख प्रदान करती हैं। वह तो जैसे बावरी सी हो गई। दिन रात लाडो लाडो कहती रहती, पुकारती रहती। वह उन औरतों से बोली, तुम लोग घर जाओ, मैं नहीं जाऊंगी। उसकी सास और पति भी उसे लेने आए, लेकिन वह उनके साथ नहीं गई। अब तो रोज वह सीढ़ियों पर बैठे बैठे आंसुओं से सीढ़ियां धोती, पलकों से बुहारती। ऐसा करते करते उसे तीस बरस हो गए। एक दिन एक बालिका उसका हाथ पकड़कर ऊपर ले गई। वहां जाकर बोली, लो आ गई तेरी लाडो। ऐसा कहकर बाहें फैलाकर लक्ष्मी को बुलाने लगी और अपने गले लगा लिया। उस दिन लक्ष्मी ऐसे गले लगी कि इस पार्थिव शरीर को छोड़कर सदा के लिए वह अपनी लाडो के पास चली गई। इस घटना से हम सबको सीख मिलती है कि जो भी आशा रखें, चाहे वह सकाम हो या निष्काम, केवल भगवान से ही रखें। जय हो राधा रानी की। आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताइए। साथ ही मेरे वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए। धन्यवाद दोस्तों।